नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। जनसुराज के संयोजक प्रशांत किशोर ने राजनीति में परिवारवाद को लेकर नेताओं पर हमला बोला। उन्होंने बीजेपी के डिप्टी सीएम Samrat Choudhary पर निशाना साधा है और कहा है कि जब बीजेपी को कोई नेता बिहार में नहीं मिला तो उन्होंने Samrat Choudhary की ताजपोशी कर दी है। Samrat Choudhary भी परिवारवाद की ही उपज है। जनसुराज के शिल्पकार प्रशांत किशोर ने बिहार के राजनीतिक परिवारों पर जनता को भ्रमित करने का आरोप लगाया है। उन्होंने बताया है कि पिछले 20 वर्षों से बिहार की राजनीति 1200 से 1250 परिवारों के ही इर्द गिर्द घूम रही है। इन्हीं परिवारों से विधायक और सांसद बन रहे हैं। इन राजनीतिक परिवारों ने यह भ्रम फैला रखा है कि बिहार में राजनीति करनी है तो आपकी जाति के वोट होने चाहिए या फिर आपके पास धन बल होना चाहिए। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि इन्हीं साढ़े बारह सौ परिवार के लोग विधायक, सांसद और मंत्री बनते हैं। प्रशांत किशोर ने कहा है कि भाजपा या जेडीयू या राजद में से किसी एक दल से अपनी राजनीति चलाते रहते हैं। उन्होंने बिहार के उप मुख्यमंत्री Samrat Choudhary का नाम लेते हुए बिहार की राजनीति में परिवारवाद किस तरह से हावी है उसका सटीक उदाहरण दिया है। उन्होंने बताया है कि Samrat Choudhary के पिता शकुनी चौधरी जब कांग्रेस का राज था तब उसमें विधायक और मंत्री थे। उसके बाद लालू जी के राज में भी वो विधायक और मंत्री थे। परिवारवाद से पनपे Samrat Choudhary अब परिवारवाद पर बोलेंगे, ऐसा जो है प्रशांत किशोर के द्वारा कहा गया है। तो प्रशांत किशोर ने कहा है कि जब लोगों ने लालू जी के जंगल राज को हटाया और Nitish कुमार के हाथ में सत्ता दी, पर हैरानी वाली बात यह है कि शकुनी जी Nitish सरकार में भी विधायक और मंत्री बन गए। अब जब बिहार की राजनीति में भाजपा को कुछ ज्यादा सीटें मिलने लग गई हैं, तब उन्होंने भी शकुनी चौधरी के पुत्र Samrat Choudhary को ही बिहार का उप मुख्यमंत्री बनाया है। भाजपा को भी कोई और नेता नहीं मिला। इस तरह बिहार की हर विधानसभा में चार से पांच परिवार के लोग ही चुनाव लड़ते, जीतते और हारते हैं।
अभी तक पार्टी बनी नहीं, पत्नी को भी राजनीति में ले आए। मतलब मैसेज साफ है, देश में जो परिवारवादी पार्टियां हैं उसी का पार्ट होना है, कोई नया बात होना नहीं है।
अभी डिप्टी सीएम हैं आपके Samrat Choudhary जी। Samrat Choudhary किसके लड़के हैं? शकुनी चौधरी जी के। जब इस राज्य में कांग्रेस का शासन था तो शकुनी चौधरी जी कांग्रेस के उस शासन में विधायक और मंत्री थे। लोगों ने कांग्रेस को हटाया, लालू जी को राज दिया, तो लालू जी के भी राज में शकुनी चौधरी विधायक और मंत्री थे। लोगों ने लालू जी के जंगल राज को हटाया, Nitish को लाया, तो Nitish के भी सरकार में शकुनी चौधरी जी विधायक और मंत्री बन गए।
लोगों ने Nitish को हटाया, मांझी जी को बनाया, तो मांझी जी के भी सरकार में शकुनी चौधरी विधायक और मंत्री बने। और आज अभी भाजपा का थोड़ा दम बढ़ा है तो उसको भी कोई दूसरा कुशवाहा नहीं मिला, उसको भी शकुनी चौधरी का बेटा ही मिला है।
Nitish कुमार की जमानत जब्त करवा रहे थे Samrat Choudhary, अब डिप्टी सीएम बने रहने के लिए उन्हीं का गुणगान भी कर रहे हैं, ऐसा प्रशांत किशोर ने कहा है। और एक वीडियो भी उन्होंने जारी किया है जिसमें पहले का दिखाया गया है कि Samrat Choudhary क्या बोलते थे Nitish कुमार के लिए और अब जो है गुणगान करते हुए भी नहीं थक रहे हैं।
बिहार के किसी भी सीट पर चुनाव लड़के देखा है, भाजपा का कोई कार्यकर्ता कमल लेके जाएगा और Nitish कुमार का जमानत जब्त कराएगा। Nitish कुमार जी ने पूरा बिहार ड्रास्टिक चेंज किया। बिहार के लोग आर्थिक रूप से समृद्ध हो रहे हैं आदरणीय Nitish कुमार जी के नेतृत्व में।
वहीं इस पर जब Samrat Choudhary से पूछा गया तो उन्होंने रविवार को कहा है कि वे यानी प्रशांत किशोर किसी पार्टी के नेता नहीं हैं। वे अगर किसी पार्टी का हिस्सा बन जाते हैं तो उनकी टिप्पणियों का जवाब देना उचित होगा। वहीं आरजेडी प्रमुख लालू यादव पर Samrat Choudhary ने हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि लालू प्रसाद यादव का परिवार आतंक, गुंडागर्दी, भ्रष्टाचार और माफियाओं का प्रतीक है। वे हरा गमछा बांधकर गुंडागर्दी करते रहे हैं। वे लोग चाहते हैं कि गमछा उतार दे, उन्हें अपना चरित्र बदलना चाहिए और यही भगवान भी चाहते हैं।
देखिए, उनको जो कहना है, अभी तो किसी पार्टी के नेता है नहीं, पार्टी के नेता होंगे तो जरूर उनकी बातों का जवाब देना चाहिए। ये देखिए, लालू जी का परिवार आतंक का प्रतीक, गुंडों का प्रतीक, गुंडागर्दी का प्रतीक, भ्रष्टाचार का प्रतीक, माफियाओं का प्रतीक है। तो वो हरा गमछा बांध कर गुंडागर्दी करते रहे, तो वही वो लोग चाहते हैं कि सिर्फ गमछा उतार देंगे। अरे आप अपने चरित्र का बदलाव कीजिए, यही भगवान में चाहता है।
आपको बता दें कि जुलाई महीने में भी जनसुराज के संस्थापक प्रशांत किशोर ने बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और डिप्टी सीएम Samrat Choudhary को लेकर बड़ा बयान दिया था। प्रशांत किशोर ने कहा था कि Samrat Choudhary जैसे 10 आदमी को Nitish कुमार डुबाने की क्षमता रखते हैं। उन्होंने पहले Samrat Choudhary का मुरेठा खुलवाया, इज्जत नीलाम करवाई। अब Nitish बीजेपी को ऐसा डुबाएंगे कि Samrat Choudhary में पार्टी को उठाने का दम नहीं बचेगा। प्रशांत किशोर का कहना था कि Nitish कुमार की यही तारीफ है कि राजनीति के अपने अंतिम दौर में भी उन्होंने ये साबित कर दिया है कि बिहार में जितने नेता हैं सब उनके पीछे पलटने वाले लोग हैं, इनकी आपस की कोई ताकत नहीं है। हम तो इसलिए कह रहे हैं कि बीजेपी में अगर दम है तो 2025 के चुनाव के लिए Nitish कुमार को अपना मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित करें। Samrat Choudhary यहाँ बीजेपी के नेता हैं, उनसे जाकर पूछा जाना चाहिए। प्रशांत ने यह भी कहा कि Nitish कुमार जैसे पलट पलट कर सबको पलटूराम बना दिए हैं, वैसे ही खुद डूबेंगे और बीजेपी को भी लेकर पूरा डूब जाएंगे। Samrat Choudhary में पार्टी को उठाने का दम नहीं है।
तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।